नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में दोस्तों अगर आप गुरखपुर विशभी द्याले में एड्मिसन लेने जा रहे हैं तो आपको जानना बेहत जरूरी है कि एड्मिसन के समय आपको कौन-कौन से डॉकुमेंट्स की जरूरत पढ़ने वाली है अगर आपको पहले से ही पता होगा कि कौन-कौन से डॉकुमेंट्स की जरूरत पढ़ेगी तो आप एड्मिसन के समय परिसान नहीं होंगे तो चलिए वीडियो में आगे बात करते हैं कि आपको admission की समय कौन-कौन से documents को तयार रखने हैं तो दोस्तो जो सबसे पहला documents है वो है आपका अधार card और उसके बाद आपके सभी mark seat चाए वो high school का हो, intermediate का हो अगर आपने graduation किया है या फिर diploma भी किया है तो उसका भी mark seat या certificate अपने साथ जरूर रखें और इसके साथ ही साथ जो अगला important documents है वो है TC यानि की transfer certificate अगला important documents है वो है character certificate और friends मैं आप सब को बता दूँ आपने जिस last institute या colleges में पढ़ा है वहां का ही character certificate आपको बनवाना है वहीं अगर आप CBSC या ICSC board के student है तो आपको migration certificate भी बनवाना है अगर आप UP board के हैं तो आपको migration certificate की ज़रूरत नहीं पड़ेगी वहीं आगे बात करें तो cash certificate, domicile certificate और इसके साथ ही साथ income certificate की भी ज़रूरत पड़ेगी और बता दें ये जो तीनो certificate है ये तीन साल के अंदर का होना चाहिए तो अगर आपके पास ये documents नहीं है तो मैं कहूंगा कि आप इसे फॉरन बनवा लेजे और दोस्तों वहीं अगर आप EWS से बिलोंग करते हैं तो आपके पास EWS का भी certificate होना चाहिए और इन सभी certificate के साथ साथ आपके पास entrance exam का admit card और entrance exam के result की photocopy भी आपके पास होनी चाहिए और दोस्तों जो सबसे last वाला document है वो है counseling letter को admission से पहले counseling letter भी download कर लेना है जो कि admission के समय आपको DDO के official website पर में जाएगा तो दोस्तों मुझे उमीद है अब आपने जान लिया है कि admission के समय आपको कौन-कौन से documents की जरुरत पढ़ने वाली है अगर आपके पास इन में से कोई document नहीं है तो आप admission से पहले उसे तयार कर लें तो दोस्तों फिलाल इस वीडियो में सिर्फ इतना है अगर इस वीडियो से related कोई आपके मन में सवाल हो तो आप मेरे insta id के थुरू मुझसे पूछ सकते हैं जिसका link आपको वीडियो के description box और comment box में मिल जाएगा तो मैं मिलता हूँ अपने अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद